नमस्कार स्वागते आप सभी का हमारे बेहत खास प्रोग्राम में मैं हूँ आपके साथ शेलजात यागी पहुंच गई हूँ मैं हरदासपुर गाओं में और यह लखनाओं से कुछ दूरी पर पढ़ता है यहां पे रहते हैं हमारे एक दर्शक जो हकीम साहब से जुड़े ह हुए हैं और कितने वो स्वस्त हों यहीं जानने में घर पहुंच गई हूँ आपको विदेश में रहते हों गाओं में रहते हो हम पहुंच जाएंगे आप तक क्योंकि हमीं जानना है आपकी सहत पाहाल ह경 साहब किस दवाई से आपको कितना फाइदा रहा है और कितना आप लोगों की खदमत कर रहे हैं यही जानने में जिनके घर इस वक्त मौजूद हूं जिनके घर के बाहर में खड़ी हूं अपनी पुरी टीम के साथ उनका नाम है दिलदार सहाब तो चलिए मिलकर उनका स्वागत भी करेंगी और उनकी घर पे आपको भी ल जतियागी और इस वक्त मैं मौजूद हूं लखनव से थोड़ी दूरी पर एक गाउं परता है हरदासपुर जहां पर रहते हैं दिलदार सर और दिलदार सर से मिलने हम आए हैं क्योंकि वो हकीम सहाब से जुड़े हूए हैं हकीम सहाब से जुड़के उन्हें कितना था कि उसको हो जाये लेकिन आप गाउं में रहते होँ शहर में रहते हों कुछına कुछ आपको हो ही जाता है कहीं आपका खान-पान अच्छा नहीं है कहीं पर आपको प्रदूशन वाली जगे मिल रही है या फिर आपको एच फैटर जो होता है उसकी वज़े से भी आपको क इतने संतुष्ट हैं कितना खुद को स्वस्त मान रही हैं यही जानने हम उनके पास तक आए हैं आपको बताती चलू कि दिलदार सहाब इस गाओं में खेती करते हैं और लगतार उनका जो परिवार है वो इसी काम में हैं वो अपने पूरे परिवार के साथ यहां पे काफी व सार अपने अब बारे में हमें अर मारे दर्श्व को बताएं आप इस गाओं में कपसे रह रह रहे हैं इस गाओं पेदाइस हुइ इथी दू रह रह रहू हमारे बुजुरोग भी रह रह रहे हाँ हाँ और घर में कौन गोन है घर में हमारे दू बच्चे हैं एक बेटी है और जैसे कि मैंने दर्शकों को बताए कि आप दो बहु है अच्छा काम करते हैं तो क्या चीज उगती है उसमें तो परिशानी क्या कुछ रही आपको हमको परिशानी हमाई जीज की हड़ी ही किया मजह है रसन साफ बहुत बड़े डाक्टर बताया जाया थे उसको दिखाया उनसे कोई लाब दहीं मिला दवा खाते रहे और बढ़ते बढ़ती रही एक टीवी पी देख रहे थे कि सुलेमान साब हकीम साब की तो जाके किस्णानगर में पता चला तो ये दवा पूरी नहीं चल पाई है किसशा तौक तो कौन सी दवा है तो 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 कई महींने हो गए दो कर दोल मेंने के कि रहा हुछ attachon हो, मैं यह तो यहां लेकिन आ लेकिन को यहां कि countrysideshain, एदि बढ़नें एकुल्या कंके निए चाने हुट्धे में एक कैर विलगती लिगृ और कि बात कहीं यह डॉक्टर ने आपको बताया होगा उससे नसे दब रही थी अच्छा पंजे सुन हो रहे थे तो पंजो का सुन कम हुआ है कम हुआ है ठीक है है हकीम साब से जुड़ने से पहले आपने क्या कुछ दवाईयां खाई और बहुत दवाईयां खाई अंग्रेजी बढ़ दवाई खाई और मर्जे बढ़ जी रही यह दवाई खाई सबसे कर्म कोई मत नहीं बढ़ रही आराम भी मिल लएं कितने टाइम पुरानी बिमारी है करीब साथ आठ साल पुरानी विमारी है और अभी उम्र कितनी होगी लगभग उम्र अठावन साल के हैं आप अच्छा तो हकीम सहाब का प्रोग्राम आपने देखा तो आपने प्रोग्राम जानकारी की तो किसना नगर में इनका हर्पीटल है वहां से दवा लाना सुरू किया पहली अप्छीश परसेंट अराम मिल रहा है आपकी जो बिमारी है ये साथ-अट साल पुरानी है कम हो रहा है साथ-टाठ साल पुरानी बिमारी डॉक्टर ने क्या कह दिया था दवाया खानिया उप्रेशन करना रात जो यह वह उप्रेस्टर मजय हुसें ने सब खात होगा आप नेलें से सकोम मिल गया तो यही चला रहे हैं आपको अपरेशन के लिए जब कहा गया तो घर में भी सलाम अशुवरा किया होगा अपने तो पैसे आप पैसे बात बताईये ना सर अपने घर पे किया डॉक्टर ने कह दियो ऑपरेशन करा लिजे क्या आपको अंदर से लगा कि नहीं बिना ऑपरेशन के भी में ठीक हो सकते हैं हमने दिमाग में लगाया कि जड़ी बूटियों से खून संचालन हो ले लगए और कोई दर्द होती नहीं थी सुन पना कर रही थी जब ज्यादा चलते हैं तब पैरों में कम्योरी पना उठाने में असमर्थ होने लगते है मुझा कई इस चाले जाते हैं टो करीफ से श्सक्रम में करिए करिए दोसोर मीट चले-जाते तो उठाने विक्डत ज्यादा नहीं होती आप। scenario कर नहीं जुक है लेकिन आपको नहीं लगता कि आपने जिसे पैसे की बात कही के पैसा नहीं था इसलिए पैसा नहीं आ司शा अब नहीं लगता है कि अच्छा है मैं आपरेशन से बच गया है हमारे साथी सलाही भी मैंना किया कि अपरेशन मत करा ना खटिये पकल लिए तो आज पास के लोगों ने भी राय दी कि अपरेशन मत कराई है लेकिन मुझा आपकी बाचीज से लगा कि अगर आप पे पैसा होत सब्सक्राइब कि तरफ गए जड़ी बूटियों तरफ लिए तो आपको कहा रास्ता दिखा हकीम सहाब से मिला कोई नुस्के भी बनाए है घर में हकीम सहाब के बताएगा हो कलोंजी का छिरका बनाए एक हाट कभी बीमारी है तो कलोंजी छिरका तयार हो रहा है जातून औ नमक काला नमक और निमू लैसुन यह चारो गिलास एक एक गिलास बनाते हैं वह निचोड़ के जब्यम रख देते हैं सुबह साम तिन तिन चिमत लेते हैं गरम पानी तो हाट के लिए बनाया हाट के लिए बताया देखा था शलेमान साब का तो वही हमने नुक्सा चालू यह चार पांच साल से यानि कोई जरिया नहीं रहा आपने खुदी टीवी और हकीम साब का प्रोग्राम आ रहा था था फिर उनके नुस्कों पे उनकी दवाईयों पर जयान करने लगे फूरा तो घर परिवार में कोई कहता नहीं तो क्या देख रहे हो आप या क्या नुसक फार हूं । गरएंगां परवार में के टनके मिलें लिए यहिल्य मुतं सबोवार में लक्रिए नंता रहा है क्या व्याहिं एक साथ मिला था किम साब क्षाइब कि पbersण हुआ इनकी दवाईया पैसा में चाहिश और ही शानार रिंट जा र्दकर बपिल्व नौ um है खाते रहो है क्योंकि हाकीम साब तो सीधे तौर पर आपको घरेलुन उसकों से जोड़ते हैं इस गाउं में रह रहे हैं आप काफी वर्षों से आपकी पैदाईश यहां पे हुई है तो आप अपने आसपास के लोगों को जानकारों को हकीम साब की दवाईया आपको तारी आपको पैरों के लिए बोल दिया गया और अपरेशन करा लिए अच्छा हमने नहीं करा तो वह हकीम साब को कौन से उसका ले रहा है यह ले रहे हैं लेशन नीमू अधरक जातुशीर का अच्छा बराबर बराबर करके की मिला लेते हैं और तीन चमबर साम को तीन सुब्स टो पैरों में भी आराम हो रहा है और आप बच गये आप और्परेशन से और अब आर अपना क्याल दोब्हों भी रख रहे हैं और आप अपना ख्याल खुद भी रख रहे हैं और देखिए यही बात होती है कि जो चीजे किम साब साब बताते हैं राल committed to हमें जब जानकारी आप हकीम सहाब से जुड़ गए हैं आप हकीम सहाब ने देखें को बड़ी खुशी हुई आपके जिंदगी को बदला भी ने उमेद है कि बदला हो जाएगा पूरा अभी कितना लग रहे कितना बदलाव हो गया है अब बताई 25 पर बदला हो चुका 60 दिन में हकीम सहाब के ल प्रवक्ता में दिया और आप से मिलने का हमें मौका मिला सब्सक्राइब को अभी हाल फिलाल में ही हकीम सहाब की दवाईयों से हकीम साब के नुसकों से वह जुड़े हैं लेकिन 4-5 साल से वह किम साब को प्रोग्राम देख रहे थे बहुत तकलीफ होती है यह सुनके यह ज चाहिए हकीम साब के युनानी ट्रीटमेंट को फॉलो करना चाहिए आप देख सकते हैं खुद ही आपने खुद ही उनको सुना के उनको कितना अराम मिल रहा है ऐसे ही आप लोग भी अपना ख्याल खुद रखिए बस आपको यही तो समझना है कि परेशानी क्या कुछ है औ बस इतना ही आप हमारे साथ जुड़े रहिए आप अपना ख्याल रखिए मुझे दीजे इजाज़त नमस्कार